मानिया उप्स अभापती महोदय, मैं बहुत गर्ब, आशा, विस्वास के साथ मानिया रास्टरपती महोदय के अभिभाशन पर धैनुबाद प्रस्तप के समर्थन में यहां खारा हूँ महोदय मैं असंत अथा पुर्बुत्र से आया हूँ अपने भाशन में एमानिया रास्टरपती महोदया द्वारा कही गई प्रत्यक बात ने समगर देश शहीद उत्तरपूर को भी स्पर्स किया है इसी संदर्ब में मैं सबसे पहले असंत अथा उत्तरपूर के विशे में कुछ बाते उलिख करना चाता हूँ महोदय महाकाईबी यूगों से ही असम एवं नौटिस्ट अखंड संक्स्क्रिटिक भारत से जुरा हुआ है महाभारत के कुरुक्षेत्र युद में कामरूप के राजा वगदत ने युद किया था मा सती के मृतर सरीर का अंग कामरूप में गिरा था और ओहिस्थान में है मा का मक्षा का मंदीर शक्ति पीत मा ट्रिपुरा सुंदरिक का मंदीर भी यही है बख्तियार खिलजी ने नलंदा विश्यविद्दालर को जला दिया था पूरे उत्तर भारत पर कबज़ा कर लिया था कि तो उसी शक्ति साली आक्रमनकारी बख्तियार खिलजी को कामरूप के महराजा प्रिथू ने हराय था नो दाउट इट वस नो तॉट इन अवर टेक्सबूक और हिस्ट्री लेकिन यह प्रिथ है महावीर लासित बर्फुकन के निर्ट्रितों में आहुम सेना ने औरंगजब की सेना को पराजित कर खदेर दिया था मुगलों को असमिय सेना ने 17 बार पराजित किया था अंग्रेजों के बिरूध हम ने भी किया था उत्तरपुर्ट के दिस्ट प्रेमिकों ने अंग्रेजों की खिलाफ यूद्किया था जेल गए थे अपने प्राणों की आहुति दिया धिती गोंधर कोर, रानी गाइदिनलियू, बीर तिकेंदरजित सिंग, बिदरुही, रतनमणी, रियांग, हलन लेपसा, यूतिरत सिंग, शियाम, रानी, रपुईलियानी, मजे रीबा, संगुधन, फंगलो के आदि अनेकों ने सतंतरता के लिए यूद किया था हमारे उत्तरपुर में 200 से भी अधिक जाती जन जाती हैं, और 220 से भी अधिक बोली भाषाएं हैं, तमिल भाषे के बाद, 14 सतापदी में रामायन का अनुबाद असमिया भासा में हुआ था, हैमकोष, असमिया भासा में, ब्रेली में भी अभिधान है सन 1935 में पहला असमिया सिनेमा जयमुति का निर्मान किया गिया था, यह भारत का प्रथम दस बोलने वाले सिनेमाओं में से एक है महान गुरु श्रिमन संकरदिब असमिया के संतान है, भारत रतना दक्तर भुपेन हजर का से, आर्डी बर्मन, एस्दी बर्मन, रतन ठ्याम, अरिवाम शाम सर्मा, मेरिकम से लेके हिमादास, लावलीना बर्गुहाई, मेरावाय चानो, प्रीरा और संक्रिती के अनीक उज प्रजल सितारों की जन्मभुमी है उत्तरपूब, उसी तरह महान आहुं बंक्स ने असम को 600 साल सासन किया था, एसिया महादेश का प्रथम और रिफाइनरी असम के दिगबोई में स्थापित हुआ था, देश के 50 प्रतिश्यत चाय का उत्पादन हम करते हैं, हम कि बिविन्न जोनों के बीच क्यों जन्म हुआ बिच्छनताबाद उगरबाद, स्वाधिनता के बाद असम में तथा उत्तरपूप्स हमेश उप्रप्चित हुई और उन्नें से भी बंचित होती रही है, हूँ वस इंपावर, बोथ इन नोर्ट इस्टन सेटेश और इन इ में औरרה लिझेडेढ का, जो यृजू एक्ट इन विर इन आज 문ोटरिफ चाहस औरम।लो・ इन दूर्पूबगेच न्म है इसैसमाहि, रिपalleyndakar गुवज इस्टेश समेट अभीचल रहे लिगिविच इन तन ए औरहेव, लिगने इस्टेट यपनिन्टन आज में ये संभव किसके लिए हुआ? I know even my friends from the opposition can answer it. It is because of Modi ji. The answer is known even to the friends from the opposition. और क्योंकि उत्तरपुर्व ही अब विशाल भारत का growth engine है, जिसके चालक हे हमारा परम आदरने प्रदान मंत्र नरेंद्र मोदी जी. मनें नरेंद्र मोदी जी द्वारा देश के प्रदान सेबक का दाइक तक रहन करने का बाद ही उत्तरपूर में उग्रबाद का घटना 74% कम हुआ है. जो अपना डिक्विजे सिंग साब बोल रहा था, अमृत काल किसके लिए, कहां के लिए? अमृत काल इस पर नौट इस्तन पीपल, डिक्रीज अव 70% अब एक्टिविटेस इन टेरोरिजिम, आर्थ हजार से अधिक उग्रबादी ने आत्मा समर्पन किया है, रास्तर दुरोह नहीं, अब रास्तर निर्मान में उलुप, देर डेडिकेट टेरोरिस्ट रेवल गूप्स आर इंदायलॉग, उननों का साथ सम्झोटा हुआ है, अल्मॉस्ट, I can say all the least, like, कार्भी अग्रबादी संगर्थनों का साथ, एंद्याबी का पांच गोटों का साथ, आर्थ, आदीबसी विद्रूह संगर्थन का साथ, सब का साथ, मोदी जी आने का बाद ही, शांती पक्रिया सुरू हुआ है, और बाकी दो तीन जो है, उनके लिए भी बर्या माहूल अब बन रहा है, इवन द आदर सेपरेटिस्ट ग्रूप्स आर शोइंद्रूह संगर्थनों का साथ, आर्थ, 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 आर्थ, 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 आर् during the tenure, of that ten years, he visited his own state, wherefrom he was representing only for eight times. दस साल में सरिफ आध बार गया, लेकिन मेरा प्रदान मंत्री उत्तर प्रुबे, in the last nine years, he visited 50 times. दोरा किया, उन्होंने प्रवास किया, नौतिस का लोगो का मन की बाद, दिल की बाद सुना. This is the difference between we, the ND or BJP, and the other people. And some facts I must say, because it will reflect the scale of development. Both I don't have so much time, and I have to cover almost all the seven states, along with my friend Kanyag. So the Central Government Ministry's departments have spent over 3.04 lakh crore, under 10% gross budgetary support to Northeast from 2014. And by spending approximately 13,000 crores, two real hydroelectric plant of Mizuram, Parya Hydroelectric Project and Kambang Hydro Project of Olunachal Pradesh, Tripura Gas-Based Power Plant, Agartala Gas Turbine Combined Cycle Extension Project have been dedicated to the nation. The Central Government is developing aims in Gawahanti. We generally, in Assam, we don't establish clinics at Mahalla, but rather we establish, we commission medical colleges in the districts, jaha all the modern technologies and medical science can be availed. And in Gawahanti, aims is established with a cost of previous 1,100. Maane Pavitra ji, Maane Pavitra ji, please. One minute. Motion of thanks on President's address for, Saish, Jo Bache, Vakta Hai, Unko Aaj Bolna Hai, Or Ye Sampan Ho Na Hai, Toha Ham Taptak Paiyatta Hai, Jab Taptak, Jo Saish Vakta Hai, Tien-Char Oog Bol Liette Hai. Thank you. मुझा गला, कि मुझा जिता दिक, मुझा रभे करें लोगाने लिए मुझा पर निएक बटे में our NDA, our BGP came to power within nine years we got new three bridges and three other on the pipeline and these are to be these are to be completed within a year or two so Modiji आने का बाद उसी दस ग्यारे वर्स मे we are going to get six bridges complete bridges and three bridges are another pipeline so 67 years only three bridges and during Modi's era nine bridges in ten years this is the scale this is the pace of development in our notice so till 2018 over 3,000 kilometers of routes have been built with the investment of 29,000 crore and so many data I have but I think I don't have time to say each and everything so riverine connection railway connection very interesting interesting point I want to mention in 1903 in 1903 in 1903 our northeastern state Nagaland got its first railway station in 1913 so you can imagine you can say to me what is the second station should be built or commissioned 1920, 1930, 1940, 1950 no we the people of northeast and the Nagaland Nagaland in the state of Nagaland we had to wait for 119 years for the second railway station which was commissioned by Narendra Modi ji's government for the second station and another you will be very glad to know that Mizuram I am talking about Mizuram railway saw the light of the day in Mizuram's first Brodga's train charred into the Mizuram on 27th May 2016 when Honorable Prime Minister Narendra Modi ji flagged off the Siltchar-Vairobi daily passenger similarly Manipur entered the railway map of India when Honorable Prime Minister Narendra Modi ji flagged off the first passenger train from Siltchar to Jiribam Sikkim is also waiting eagerly to get his first railway connectivity which is nearing completion under the tenure of Narendra Modi ji so this is the connectivity because Narendra Modi ji always says that the mission of North East is transformation by transportation so not only this we have got airports now about air connectivity Honorable Modi ji took keen interest in improving air connectivity in our region with Uransk in force aircraft movement in North East from August 17 to 22 rose to 7,973 flights further Roopsea airport in western Assam which remained defunct since 1984 has been redeveloped under Urwan and opened to public in 21 so Maharaja Birbitram airport of Tripura has increased threefold Pekyong airport is the only airport in the state of Sikkim and the first greenfield airport constructed in the North Eastern region of India which is inaugurated by Honorable Modi ji in 2018 so if not you have been the opposition especially the Congress had been in power for so long but sab kush to az Modi ji ka din mi ho ra hai that's why we wholeheartedly support which is being addressed by Honorable the President of India I want to mention one thing the opposition even from our Treasury we are discussing about Bharat Juro it's good but Chairman sir before I conclude my speech in support of the address of Honorable President I will mention about a few points about our youth and sports but before that because Bharat Juro is a topic we have been noticing that's being glorified by the Congress people Bharat Juro Yatra okay the official tweet on 10-222 in an official handle which was tweeted in 10-222 the new leader leader and the sinusoid of the Bharat Juro Yatra had narrated I quote there is strength in our nation it's not my version it's been I'm quoting it it was reiterated by one of the highest leader of the Bharat Juro Yatra the main sinusoid the center of attraction he tweeted officially very interesting and very heartening for you Northeastern people just you'll be surprised to listen to these sentences there is strength in our nation our union of culture our union of diversity our union of languages our union of people our union of states from Kashmir to Kerala from Gujarat to West Bengal India is a beautiful in all its colors don't insult the spirit of India I unquote we are seven states but the main hero of the Bharat Juro Yatra he tweeted officially that his map of India the concept of India is Kashmir to Kenna Kumar is from Gujarat to Bengal and the political tourist you visit very frequently during the days of election please please you see it's officially tweeted it's a Samashti the leader has tweeted that his concept of India he is India a plus six student can understand this that from Kashmir to Kenna Kumar for Gujarat to Bengal this is India it's a joke for us it's not in the Meghaloid Tripura Manipur Mizuram Nagaland with these seven states it's not in the Bharat Jurok concept Bharat please conclude conclude but Narendra Modi ke liye apna North East te Ashti Lakshmi Ishaan Kumbaya Osteep Ashti Lakshmi the growth of modern India that is why people of Assam people of North East always in support of Narendra Bundiji thank you join me from 133 to come to